आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Explain what is short circuiting of an electrical supply. Clear. तो यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिकल supply के अंदर शॉर्ट सर्किट बताना है क्या होता है। जैसे सपोज करो शॉर्ट सर्किट क्या होता है, जैसे मैंने मान के चलो यहाँ से मेरे पास आ, इस तरह से मैंने सीरीज पैरेलल के अंदर दो बल्ब लगा रखे हैं, बी बल्ब बी वन और बल्ब बी टू, ठीक है। तो यहाँ से इस पावर supply को मैंने किसमें पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है, इस 220 वोल्ट की बैटरी के साथ में। क्लियर, एसी supply है, ये प्लस ये माइनस और यहाँ पे पोटेंशियल दे रखा है। अब बच्चों होगा क्या, जैसे इसमें से करंट फ्लो होगी तो करंट यहाँ पे मान के चलो I current जा रही है। अब करंट को दो पाथ मिलेंगे, एक B1 एक B2। यदि मान के चलो B2 वाला शॉर्ट सर्किट हो गया, यदि यहाँ पे if B2 क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो गया, तो इस कंडीशन के अंदर क्या होगा, सारी की सारी करंट क्या होती है, ये B2 वाले के अंदर चली जाएगी, ठीक है। यहाँ से यहाँ से supply पूरा कंप्लीट सर्किट बनाते हुए ओम्स लॉ का फॉलो करते हुए वापस से बैटरी के अंदर आ जाएगी। क्लियर है। तो B1 वाला क्या हो जाएगा, B1 क्या हो जाएगा, B1 will not glow, B1 will not glow, ठीक है। तो शॉर्ट सर्किट हम शॉर्ट फॉर्म में ऐसे बोल सकते हैं कि जो करंट होता है ना, करंट क्या होता है कि इनफाइनाइट करंट जो है वो उस इंस्ट्रूमेंट में से निकल जाता है, ठीक है, और बाकी के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो काम नहीं करते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पे शॉर्ट सर्किट का मीनिंग ये हुआ। तो B2 वाला अब टोटल करंट जब इसमें से पास हो जाएगी तो ये वाला क्या हो जाएगा, ये वर्क ही नहीं करेगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास शॉर्ट सर्किट, जिसके अंदर अदर इंस्ट्रूमेंट जो है वो वर्क नहीं करते और एक इंस्ट्रूमेंट के अंदर से जो करंट निकल जाती है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।